मक्खन बनाने की प्रक्रिया। गाय के कच्चे दूध को डेयरी में भेज दिया जाता है, जहां उसे अनलोड करने से पहले भौतिक मानदंडों के माध्यम से उसकी गुणवत्ता की एकरूपता की जांच की जाती है। उसके बाद उसे सेपरेटर में डाल दिया जाता है। सेपरेटर घूमता है और बाकी बचे तरल में से कच्चे दूध की चर्बी को अलग कर देता है। इस चर्बी को मक्खन क्रीम और बाकी बचे दूध को मलाई रहित दूध कहा जाता है। उसके बाद मक्खन क्रीम को होल्डिंग टैंक में रखा जाता है, जहां एक जैसी एकरूपता को बनाए रखने के लिए उसे हिलाया और मिलाया जाता है। पैस्चराइजर का मानदंड निर्धारित करें और उसमें क्रीम को जाने दें। बैक्टीरियल कल्चर डालें और उसे एजिंग के लिए निर्दिष्ट समय तक खड़ा रहने दें और उसके बाद से चर्नर में स्थानांतरित कर दें। पिछले बैच से चर्नर में कोई कीटाणु न रह गया हो, इसे सुनिश्चित करने के लिए इस बात की जांच करें कि चर्नर को अच्छी तरह साफ किया गया है या नहीं। चर्नर को क्रीम से सिर्फ आधी दूर तक ही भरें ताकि चर्नर के वेंट से हवा को निकलने के लिए पर्याप्त जगह हो। निर्दिष्ट अंतरालों पर चर्नर को बंद कर दें। चर्नर से हवा को बाहर निकालने के लिए एयर वेंट को खोल दें और चर्नर को चालू करें। इस प्रक्रिया को तब तक दोहराते रहें जब तक मक्खन बटर पॉपकॉर्न नहीं बन जाता। बटर पॉपकॉर्न बन जाने के बाद चर्नर को बंद कर दें। ध्यान से देखें कि मक्खन में ध्यान से देखें कि मक्खन से बटर मिल्क अलग हुआ है या नहीं और बटर मिल्क को चर्नर से निकालकर एक कंटेनर में रखें। चर्नर में बटर पॉपकॉर्न में हाथ से नमक डालें और चर्नर के ढक्कन को बंद कर दें और नमकीन मक्खन बनने के लिए उसे सील कर दें। चर्नर को लगभग 30 मिनट तक चालू करके रखें। वसा के अणु आगे चलकर गाढ़ा हो जाते हैं और मिलाए गए नमक के साथ मिल जाते हैं और वंछित सुंदरता चली आती है। वांछित सुंदरता चली आती है और परिणाम स्वरूप जो प्राप्त होता है वह है मक्खन। दोष का पता लगने के लिए इस चरण में गुणवत्ता की जांच की जाती है। मक्खन को मक्खन मोल्डिंग और रैपिंग मशीन में स्थानांतरित करें और ब्लॉकों में मक्खन के परिमाण की माप करें और प्राथमिक पैकिंग सामग्रियों में लपेटें। समय-समय पर पैक किए गए उत्पाद के वजन, बैच कोड, तारीख कोड इत्यादि की जांच करें। विश्लेषण और मानकों के अनुपालन के लिए पैक किए गए उत्पाद का एक नमूना गुणवत्ता प्रयोगशाला में भेजें। पैक किए गए उत्पाद को खुदरा बाजार में वितरण के लिए भेजने से पहले उसे तैयार उत्पाद भंडारण क्षेत्र में स्थानांतरित करें और एसओपी के बाद उपयुक्त तापमान और भंडारण दशाओं को बनाए रखने हुए भंडारण दशाओं को बनाए रखते हुए उत्पादों को भंडारित करें।